नमस्ते, सौरभ द्विवेदी नाम है हमारा और एक बार फिर आप देखना शुरू कर चुके हैं The Lallantop Show. सबसे पहले दिन की बड़ी खबरें। कल यूपी पुलिस को सुप्रीम कोर्ट ने एक पत्रकार के मामले में खरी खरी सुनाई थी। आज फिर एक पत्रकार से बदसलूकी की खबर आई। इस बार हरकत जी आर पी की है। यूपी के शामली में पटरी से उतरी ट्रेन की कवरेज के लिए पहुंचे एक पत्रकार से जी आर पी वालों ने मारपीट की। वीडियो वायरल हुआ। नतीजा ये रहा कि थाना प्रभारी राकेश कुमार और G R P police constable Sunil Kumar Singh suspend कर दिए गए। दूसरी खबर, पश्चिम बंगाल में हिंसा नहीं रुक रही। आज बीजेपी ने विरोध प्रदर्शन किया, कोलकाता में रैली निकाली। पुलिस और बीजेपी वालों में झड़प हुई, आंसू गैस के गोले चलाए गए। इन सबके बाद राज्यपाल केसरीनाथ त्रिपाठी ने कल शाम चार बजे ऑल पार्टी मीटिंग बुलाई है। टी एम सी जाने को राजी हो गई है। देखना यह है कि मीटिंग में क्या होता है और क्या मीटिंग के बाद ये हिंसा रुकती है। अब चलते हैं दिन की बड़ी खबर की तरफ। देश में सरकार बन चुकी है, कैबिनेट में विभाग बढ़ चुके हैं। अब बारी है सड़क से संसद तक एजेंडा लागू करने की और इसके लिए चाहिए भरोसेमंद लोगों की एक टीम। इस काम के लिए मोदी सरकार ने धड़ाधड़ नियुक्तियां की हैं और आज बड़ी खबर में हम उन पांच लोगों की बात करेंगे जिन पर नरेंद्र मोदी और भारतीय जनता पार्टी ने भरोसा जताया है। साथ में ये भी बताएंगे कि इस भरोसे की वजह क्या है। पहले नंबर पर आते हैं nripendra mishra. ये प्रधानमंत्री के प्रमुख सचिव हैं। लुटियंस में ये कहने वाले आपको बहुत मिलेंगे कि उन्नीस सौ सड़सठ बैच के आई ए एस अफसर nripendra mishra cabinet secretary बन जाते अगर दो हज़ार चार में वाजपेयी सरकार दोबारा चुनाव जीतती, लेकिन ऐसा तो हुआ नहीं। चौहत्तर साल के हैं nripendra mishra. उनकी किस्मत खुली जब नरेंद्र मोदी ने दो हज़ार चौदह में प्रधानमंत्री पद की शपथ ली। मोदी ने उन्हें अपना प्रमुख सचिव बनाया। कई मंत्रालयों में काम कर चुके मिश्र दो हज़ार नौ में ट्राई के चेयरमैन पद से रिटायर हुए थे। ट्राई का नियम यह कहता है कि इसके अध्यक्ष और सदस्य अपना पद छोड़ने के बाद केंद्र या राज्य सरकार में किसी पद पर नियुक्त नहीं किए जा सकते। लेकिन मोदी का nripendra mishra पर ऐसा भरोसा कि उनको पीएम का प्रिंसिपल सेक्रेटरी बनाने के लिए ट्राई से जुड़ा अध्यादेश लेकर आई मोदी सरकार। कांग्रेस ने हल्ला काटा तो सरकार ने कह दिया प्रधानमंत्री अपनी पसंद के अफसरों के साथ काम करें, इसमें क्या बुराई है। मोदी टू पॉइंट ओ यानी दूसरे कार्यकाल में प्रधानमंत्री कार्यालय पहले से ज्यादा मजबूत होगा। मिश्र की नियुक्ति और कैबिनेट रैंक पर उनका प्रमोशन बताता है कि मोदी इस ताकतवर कार्यालय में अपने भरोसेमंद और अनुभवी लोगों को ही चाहते हैं। सूची में दूसरा नाम है pk mishra.
इन्हें नरेंद्र मोदी का अतिरिक्त प्रमुख सचिव बनाया गया है। वो प्रमुख सचिव, ये अतिरिक्त प्रमुख सचिव। pk mishra और मोदी की जोड़ी पुरानी है, गुजरात से बनी है। उन्नीस सौ बहत्तर बैच के रिटायर्ड अफसर हैं pk mishra. ये मोदी के मुख्यमंत्री के दौर में उनके प्रिंसिपल सेक्रेटरी हुआ करते थे राज्य में, जब पहली बार मोदी सी एम बने तब से। दो हज़ार आठ में pk mishra रिटायर हो गए, तब मुख्यमंत्री नरेंद्र मोदी ने उन्हें गुजरात विद्युत विनियामक आयोग का अध्यक्ष बना दिया। एक न्यूज चैनल के साथ इंटरव्यू में नरेंद्र मोदी ने pk mishra को लेकर कहा था कि मैं पहली बार मुख्यमंत्री बनने के बाद प्रिंसिपल सेक्रेटरी pk mishra से मिला। उन्होंने मुझे बेसिक्स बताए, फाइल कैसे देखनी है, कहां दस्तखत करना है, सब कुछ सब कुछ वो आसानी से करवा लेते थे और सही सलाह देते थे। सूची में तीसरा नाम नरेंद्र मोदी को सलाह देने वालों का नाम ajit doval. एक्सटेंशन पाने वाले वो तीसरे बड़े शख्स हैं। पिछली बार सरकार में राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार यानी कि एन एस ए थे, वही काम इस बार भी मिला है। कुछ मीडिया रपटें चली थी उनकी नियुक्ति से पहले कि इस बार शायद डोभाल को उनके उनके बेटे के इर्द गिर्द की कंट्रोवर्सीज के चलते दोबारा मौका ना मिले। वो गलत साबित हुए। मौका भी मिला और प्रमोशन भी। राष्ट्रीय सुरक्षा के काम में उनके योगदान को देखते हुए सरकार ने उन्हें कैबिनेट मंत्री का दर्जा दिया है। डोभाल पर मोदी बहुत भरोसा करते हैं। पिछले कार्यकाल में जब भी महत्वपूर्ण विदेशी दौरे हुए, डोभाल नरेंद्र मोदी के बगलगीर थे। उनका बतौर I P S ज्यादातर कार्यकाल इंटेलिजेंस की फील्ड में बीता है। पूर्वोत्तर, जम्मू कश्मीर, पंजाब के अलावा उन्होंने पाकिस्तान में भी असाइनमेंट किए हैं। डोभाल के एन एस ए रहते भारत की सॉफ्ट स्टेट वाली छवि में बदलाव हुआ है और इसकी कोशिशें भी खूब हुई हैं। भारत सरकार ने दुस्साहसी ऑपरेशन किए, ठोक बजाकर दुनिया को उनके बारे में बताया भी। पहले म्यांमार में घुसकर एन एस सी एन के उग्रवादियों के खिलाफ कार्रवाई की, फिर उड़ी हमले के जवाब में सर्जिकल स्ट्राइक हुई। पुलवामा में सी आर पी एफ पर हमला हुआ तो उसके बाद पाकिस्तान स्थित आतंकवादी कैंप बालाकोट का, वहां पर हवाई हमले किए गए। संदेश ये कि भारत अब जवाबी कार्रवाई में विश्वास रखने लगा है, तो बचकर रहिए। लोकसभा चुनाव के दौरान राष्ट्रीय सुरक्षा भाजपा के कैंपेन का हिस्सा था और हम अपनी जमीनी रपट के आधार पर, ग्राउंड पर रहते इसके आधार पर बता सकते हैं कि आम लोगों ने इस पर चर्चा भी की और मोदी को मिले जनादेश में इसका एक बड़ा रोल है। डोभाल का एक्सटेंशन ये बताता है कि मोदी राष्ट्रीय सुरक्षा को लेकर अपनी आक्रामक नीतियां जारी रखेंगे। राष्ट्रीय सुरक्षा के अलावा डोभाल के जिम्मे विदेश नीति के भी कुछ हिस्से रहेंगे, ऐसा जानकार बताते हैं। कई लोगों ने कहा कि इनके और विदेश मंत्री जयशंकर के बीच क्या टकराव तो नहीं होगा। फिर जवाब भी दिया कि एक तरीके से काम का बंटवारा अनौपचारिक रूप से हो रखा है, जिसमें जयशंकर जो बिग पावर हैं, जैसे अमेरिका है, चाइना है, रूस है, इन सब पर फोकस करेंगे और डोभाल देखते रहेंगे अनौपचारिक रूप से भारत के जो पड़ोसी राष्ट्र हैं वो और मिडिल ईस्ट का इलाका, और ऐसे शक्तियों का टकराव नहीं होगा।
अब कुछ राजनीतिक नियुक्तियों की तरफ जाते हैं, ये तो प्रशासनिक हो गई। चौथा नाम थावरचंद गहलोत, ये राज्यसभा में भारतीय जनता पार्टी के नेता होंगे। गहलोत की नियुक्ति उस प्लान का हिस्सा है जिसके तहत भाजपा अपनी सारी पुरानी छवियों को तोड़कर सबकी पार्टी बनना चाहती है और दलितों के बीच तो खास तौर पर पैठ बनाना चाहती है। और इसीलिए पिछले पांच बरस में संघ और भाजपा अपनी सरकार, अपने संगठन के जरिए लगातार दलितों के बीच संदेश देने का काम कर रही है। रामनाथ कोविंद को राष्ट्रपति बनाया जाना भी इसी रणनीति का हिस्सा था। अरुण जेटली खराब सेहत के चलते राज्यसभा में सक्रिय नहीं है। ऐसे में उनकी जगह किसको लेनी थी? कभी पीयूष गोयल का नाम चला, कभी किसी और का। एक दावेदार रविशंकर प्रसाद भी हो सकते थे, लेकिन वो तो अब लोकसभा के रास्ते संसद में पहुंच चुके हैं। तमाम कयासों के बीच ऐलान हुआ मध्य प्रदेश के नागदा से आने वाले थावरचंद के नाम का। संघ की पृष्ठभूमि से आते हैं, मजदूरों के बीच खूब काम किया है गहलोत ने। मध्य प्रदेश के मालवा इलाके में दलित वोट ठीक ठाक तादाद में है। यहाँ बीजेपी को एक मजबूत चेहरे की जरूरत भी थी और फिर पूरे देश में तो संदेश जाता ही है। ऐसा नहीं है कि सिर्फ नाम ही चला पीयूष गोयल का, उनको भी मिला है राज्यसभा में भाजपा के उपनेता का पद। पांचवी नियुक्ति prahlad joshi, इन्हें लोकसभा में भाजपा का chief whip बनाया गया है। कर्नाटक से आते हैं जोशी, वहां भाजपा के अध्यक्ष रहे हैं, धारवाड़ से सांसदी जीते हैं और मोदी कैबिनेट में कोयला और खनन मंत्री हैं। उन्हें लोकसभा में पार्टी का chief whip बनाया गया है। आप पूछ सकते हैं ये भाई chief whip क्या है? देखिए, व्हिप का तो मतलब होता है, अंग्रेजी का शब्द है कोड़ा। अनुशासन बनाए रखने के लिए कोड़े का इस्तेमाल होता है। कई लोगों का, हमारे बचपन के अध्यापकों समेत, कोड़ा डंडा इन सब में बड़ा भरोसा था। chief whip का काम भी इसी तरह का होता है, सदन के अंदर पार्टी का अनुशासन बनाए रखना। chief whip की जिम्मेदारी होती है सरकार और सदन के अंदर पार्टी और संगठन के बीच समन्वय रहे, संसद में सरकार के चाहे काम पूरे होते रहें। chief whip की जिम्मेदारी तब बढ़ जाती है जब सरकार कोई बिल सदन से पास कराने की कोशिश करती है। पार्टी के सांसद तय समय पर संसद में मौजूद रहें, सरकार के रुख के मुताबिक वोटिंग करें, ये chief whip का काम होता है। भारत की संसदीय परंपरा में तीन तरह की व्हिप का जिक्र मिलता है। पहली वन लाइन व्हिप, इससे सांसदों को पार्टी लाइन का समर्थन करने के लिए कहा जाता है। दूसरी टू लाइन व्हिप, इससे वोटिंग के वक्त सांसदों को सदन में मौजूद रहने को कहा जाता है। और सबसे जरूरी है तीसरी थ्री लाइन व्हिप, इससे सांसदों को पार्टी लाइन पर वोट डालने को कहा जाता है। आप कहेंगे ठीक है, निर्देश दे दिया, कितना ही पालन होगा। देखिए, थ्री लाइन व्हिप बहुत महत्वपूर्ण है। कोई सांसद अगर थ्री लाइन व्हिप के खिलाफ जाकर वोट डालता है तो उसकी सदस्यता जा सकती है, एक केस को छोड़कर। अगर पार्टी के एक तिहाई से ज्यादा सांसद व्हिप का उल्लंघन करें तब ऐसा नहीं होगा, अदरवाइज दलबदल कानून के तहत सदन से बर्खास्तगी की कार्रवाई भी हो सकती है। सत्ताधारी दल के अलावा दूसरी पार्टियों के व्हिप भी होते हैं, लेकिन भोकाल तो दो ही तरह के chief whip का होता है। पहला जिसकी पार्टी बिल पास कराने का दम रखे और दूसरा जिसकी पार्टी बिल रोकने का दम रखे।
इन पांच नामों के अलावा दो और नाम हैं जिनका जिक्र सुनते जाइए। पहला, कैबिनेट सचिव pk sinha. इन्हें सरकार ने तीन महीने का एक्सटेंशन दिया है और इसी के साथ pk sinha भारत के इतिहास में सबसे लंबे कार्यकाल वाले आई ए एस अफसर बन गए हैं। सरकार ने सिन्हा के लिए ही साठ साल वाले नियम में छूट दी थी। इससे पहले दो हज़ार सत्रह और दो हज़ार अठारह में भी सिन्हा को एक्सटेंशन मिला था। सूची में दूसरा नाम है राजनाथ सिंह का। पिछले दिनों सरकार की कमेटियों से बाहर हुए तो गुस्सा गए, गुस्सा गए तो संघ ने दखल दिया, दखल दिया तो कमेटियों में फिर आ गए। फिर लोगों ने कहा अब राजनाथ कितना भी नाराज हो लें, सबको पता है कि नंबर टू तो अमित शाह ही रहेंगे, भले ही शपथ राजनाथ के बाद ली हो। यह भी बताया जाने लगा कि कैसे अमित शाह ने दूसरे महत्वपूर्ण कैबिनेट मंत्रियों की मीटिंग बुलानी शुरू कर दी है। लेकिन नरेंद्र मोदी संकेतों की राजनीति खूब जानते हैं और बुंदेली लहजे में कहें तो सिरा सिरा के खीर खाते हैं, आराम से ठंडी करके खाते हैं। उन्होंने राजनाथ सिंह को लोकसभा में पार्टी का उपनेता बनाया है। नरेंद्र मोदी नेता, राजनाथ उपनेता। तो सांकेतिक रूप से राजनाथ सिंह अभी भी नंबर टू की हैसियत रखते हैं। इन नियुक्तियों से मोदी सरकार ने सातत्य का, कंटिन्यूटी का संदेश दिया है। जैसा चल रहा था चलता रहेगा, बशर्ते सरकार में काम कर रहे लोग परफॉर्मेंस अच्छी करें। अगर वो ऐसा करेंगे तो सरकार भी उनके लिए एफर्ट करेगी, वरना हमेशा से नेपथ्य में जाने का रास्ता तो बना ही होता है। गुजरात अलर्ट पर है, वजह है vayu, चक्रवाती तूफान vayu. आसान भाषा में आज इसी के बारे में समझेंगे। ये चक्रवाती तूफान vayu है क्या और भारत को इससे कैसे खतरा है। ये बृहस्पतिवार की सुबह गुजरात के सौराष्ट्र तट से टकराने वाला है। आज सुबह के अपडेट की माने तो ये तूफान गुजरात से लगभग तीन सौ चालीस किलोमीटर दूर था। जैसे जैसे तूफान पास आया इसकी तीव्रता की श्रेणी बदल गई। मौसम विभाग ने पहले इसे गंभीर बताया था, अब बहुत गंभीर बताया है। बताया यह भी गया कि कल जब ये तूफान तट से टकराएगा तो हवा की रफ्तार लगभग एक सौ साठ किलोमीटर प्रति घंटा रहेगी। आप इसे ऐसे समझिए कि कुछ दिन पहले जब फणी तूफान आया था ओडिशा के तट पर, तब हवा की रफ्तार दो सौ बीस किलोमीटर प्रति घंटे थी। अब आप पूछेंगे चक्रवात तूफान आता कैसे है? सीधा हिसाब है, गर्मी में समंदर का पानी भी गर्म होता है। आप मान लीजिए मोटा माटी टेम्परेचर अगर समंदर के पानी का सत्ताईस डिग्री से ज्यादा हो जाए तो भाप बनने लगती है। ये भाप और गर्म होती हवा आसमान में ऊपर जाते हैं। ऊपर उठती गर्म हवा की जगह लेने के लिए आसपास की हवा में उस खाली जगह को भरने की होड़ मचती है। ठंडी हवा, गर्म हवा ऊपर गई, ठंडी हवा नीचे आई।
अब बनता क्या है इससे? इस पूरे प्रोसेस में नमी से भरे बादल बनते हैं, बड़े बादल। ये बादल कोरियोलिस फोर्स यानी धरती के घूमने से पैदा होने वाले एक बल के चलते गोल गोल घूमने लगते हैं। हवा का इधर उधर होना और बादल बनने का ये सिस्टम अगर लगातार चल जाए तो तूफान आ जाता है। जितनी गर्मी और नमी होगी उतना ही जोर का तूफान आएगा। अभी जो तूफान आया है उसका असर सिर्फ गुजरात में नहीं है, हर कोई vayu की बात कर रहा है। एक सवाल उपजता है कि प्रशासन इसके लिए क्या तैयारी कर रहा है। अगर बात कर रहा है तो पहले तो बात समझ लीजिए। पीएम मोदी ने ट्वीट कर सबकी सलामती की बात कही। राहुल गांधी ने कांग्रेस के कार्यकर्ताओं से कहा चक्रवात के चलते लोगों की मदद के लिए तैयार रहें। महाराष्ट्र तक बात जा पहुंची है। तटीय इलाकों में तेज हवाएं चल रही हैं और पेड़ों के भी उखड़ने की खबर आ रही है। सरकार चौकन्नी है। कोंकण क्षेत्र के सारे समुद्र तट अगले दो दिन के लिए बंद कर दिए गए हैं। लेकिन असली तैयारी जो है वो गुजरात में चल रही है तूफान के नुकसान से बचने की। सरकार ने जीरो टॉलरेंस और जीरो कैजुअलिटी की नीति बनाई है। क्या क्या किया है गुजरात सरकार ने? स्कूल और कॉलेज आज और कल दो दिन के लिए बंद कर दिए गए हैं। गुजरात की सरकार सरकारी स्कूलों में दाखिले के लिए एक आयोजन करती है पिछले कई बरस से, इसको शाला पर्वोत्सव कहते हैं। ये तीन दिन का होना था, इस बार फिलहाल के लिए इसे स्थगित कर दिया गया है। तीन लाख लोगों को सुरक्षित जगहों पर ले जाया जा रहा है। कई ट्रेनें जो उस इलाके से गुजरने वाली थी, सौराष्ट्र के इलाके से, तटीय इलाके से, उन्हें रद्द कर दिया गया है। तूफान से बचाने के लिए लगभग सात सौ राहत शिविर बनाए गए हैं और सिर्फ इंसानों को नहीं, जानवरों को बचाने की कोशिशें भी जारी हैं। गिर के इलाके से तेरह शेरों को ट्रैक किया गया है और उन्हें समुद्र के किनारे वाले जंगल से सुरक्षित जगहों पर ले जाया गया है। Coast guard, army, navy, air force, B S F, N D R F सब अपने काम में लगे हैं। हेलीकॉप्टर्स स्टैंड बाय मोड पर हैं, सेना की दस टुकड़ियां तैनात हैं और चौबीस टुकड़ियां किसी भी वक्त काम पर लगने के लिए स्टैंड बाय मोड पर हैं। अब सबसे जरूरी बात, vayu तूफान के दौरान बचाव और जानकारी के लिए क्या करें? कई कंट्रोल रूम बने हैं, उनके नंबर हैं। ये नंबर हम आपको अपनी टीवी स्क्रीन पर दिखा रहे हैं, आप इन्हें नोट कर लें। और जाते जाते एक जरूरी बात, बुनियादी बात, ऐसे मौके पर कुछ सावधानियां जरूरी हैं। इसके जरिए आप अपना और अपने परिवार का ख्याल रख सकते हैं। अपना फोन चार्ज रखें, इमरजेंसी किट रखें। तूफान में जो चीज़ें हल्की फुल्की उड़ सकती हैं, खतरनाक हो सकती हैं, जैसे टिन शेड है या कोई और चीज़ है, उसको घर से हटा दें या कहीं दबा कर रख दें मजबूती के साथ। ज़रूरत ना हो तो घर से ना निकलें, घर के अंदर पानी की व्यवस्था करके रखें। और सबसे ज़रूरी बात, अफवाहों के फेर में ना पड़ें। आज के The Lallantop show में इतना ही। अपना और अपनों का खूब ख्याल रखिए। शुभ रात्रि।